नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं मैं इस वीडियो में। दोस्तों, आप सभी के लिए काफ़ी बड़ा अपडेट आया है haryana राज्य से। भारत के haryana राज्य में इस बार का जो tet का एग्ज़ाम होगा उसका notification आ चुका है, जिसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। tet का एग्ज़ाम होता किस लिए, अगर आपको स्कूल्स के अंदर haryana राज्य के या फिर भारत के किसी भी सरकारी स्कूल में या फिर उस स्कूल में जहाँ पर भी htet का स्कोर या tet का स्कोर एक्सेप्ट किया जा रहा है, मार्कशीट एक्सेप्ट की जा रही है, तो वहाँ पर आप इस मार्कशीट के साथ ही Apply करके आप अपना जो है Teacher के लिए पढ़ाने के लिए जा सकते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर जो है गवर्नमेंट के द्वारा तीन तरह के जो है tet exam लिए जाते हैं। एक आपका सेंट्रल लेवल का होता है, एक स्टेट लेवल का होता है और यूनियन टेरिटरी में भी अपना खुद का tet लिए जाते हैं। तो कुल मिला के ये बात है कि एक तो आपका खुद का जगह जो जगह है उस जगह का खुद का अलग से tet होता है। इसके अलावा आपका कंट्री लेवल पर सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से एक और tet exam होता है। फ़र्क क्या होता है दोनों में? फ़र्क यही होता है कि जो ctet होता है वो वो ज़्यादातर एक्सेप्ट किया जाता है सेंट्रल सेंट्रल स्कूल्स के अंदर। गवर्नमेंट स्कूल जो स्टेट वाले होते हैं वो काफ़ी ऐसे काफ़ी कम बार देखा गया है कि वो एक्सेप्ट कर रहे हैं, वो कहते हैं हमारे स्टेट का tet exam देना ज़रूरी है। तो कुल मिला के ये गवर्नमेंट्स के आपस में अपने रूल हैं, जिसके कारण इन्होंने यहाँ पर recruitment के प्रोसेस में यहाँ पर जो कैंडिडेट होते हैं उनको इस तरीके से बता रखा है कि भाई आप अगर haryana में लेंगे तो आप haryana का tet दीजिए, jharkhand में लेंगे तो jharkhand का tet दीजिए, या फिर आप सेंट्रल का tet ctet दे दीजिए, या फिर आप इसके अलावा आप अगर ये दोनों नहीं देते हैं तो आपको Eligible नहीं रखेंगे। ये गवर्नमेंट ने रूल बनाए हुए उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर haryana की गवर्नमेंट की तरफ से रिलीज़ हुआ है ये tet के notification. इस notification में बोला है कि इसमें आपको बताने वाला हूँ इसकी Qualification, eligibility क्या होगी और इसमें Apply करने के लिए फॉर्म का Fees क्या रहेगा, फॉर्म में Apply करने का प्रोसीजर क्या होगा, कौन-कौन से पोस्ट पर Apply कर सकेंगे। जैसे कि आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पर पहले से बारहवीं क्लास सबके लिए आपका ये फॉर्म रहेगा। मतलब अगर आप टीजीटी, pgt और प्राइमरी क्लासेस को पढ़ाना चाह रहे हैं स्कूल के अंदर तो आपके लिए काफ़ी सुनहरा मौका रहेगा ये। अभी जैसे आप अभी ctet का notification अभी आने में समय है, अभी बात करें हम ctet का notification जो है, ctet आपका होगा इस बार का दिसंबर में होगा और यही हर बार होता है, तो इस बार भी वही रहेगा। तो इस बार के लिए notification रिलीज़ हो रहा होगा आपका मिड नवंबर तक हम कह सकते हैं इसका ctet का आ रहा होगा। जो लोग ctet के लिए चाह रहे हैं तो वो htet में ना Apply करें, वो ctet के लिए वेट कर लें। और अगर जो लोग htet में Apply करना चाहते हैं तो वो Apply अभी कर सकते हैं, उनके पास सुनहरा मौका और काफ़ी कम समय रहेगा इसमें फॉर्म में Apply करने का। मैं आपको बता दूं इसमें आप देखिए अलग अलग सब्जेक्ट किसी भी स्कूल में दोस्तों पहली से बारहवीं में जो भी सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है ना, उसके लिए आपको यही फॉर्म भरना पड़ेगा अगर आपको टीचर के लिए पोस्ट चाहिए उस स्कूल के अंदर। इसके अलावा कोई दूसरा मौका नहीं होता, या तो आप सेंट्रल का दीजिए या फिर स्टेट का दे दीजिए। तो यहाँ पर काफ़ी बड़ा notification है, हर एक पॉइंट को डिस्कस किया जाएगा, यहाँ पर एग्ज़ाम लिया जाएगा आपका, उस एग्ज़ाम के बेस पर ही आप फाइनली उसको पास करने के बाद Eligible हो जाएंगे टीचर के लिए। मतलब कि आप टीचर शिक्षक बनने के लिए तो एक सक्षम हो जाएंगे, लेकिन फिर उसके बाद कोई भी स्कूल अपना recruitment जब भी निकालता है, वैकेंसी निकालता है, तो आप फिर उसका फॉर्म अलग से भर के फिर उनके भी एग्ज़ाम में आप जो है भर्ती में जाएंगे, उस एग्ज़ाम में जाएंगे और फिर उसके बाद ही उस जॉब को ले पाएंगे। सारा प्रोसीजर समझ आ रहा होगा। यही पूरा India में, पूरे India में आप देख लीजिए, पूरे देश भर में घूमेंगे आप, आपको पता लगेगा यही रूल है। हर हर राज्य में यही रूल चल रहा है कि आप या तो सेंट्रल का दीजिए या स्टेट का दीजिए, और उसके बाद जो भी recruitment भर्ती निकाल रहा है कोई भी स्कूल, उसका फॉर्म भरिए, एग्ज़ाम दीजिए और टीचर के लिए Apply करके वहाँ जाइए, शिक्षक बनिए, बच्चों को पढ़ाइए, और बस यही होता है आपका टोटल Apply करने का। तो ये आपका htet government of Haryana, Haryana के गवर्नमेंट के स्कूल एजुकेशन का ऑफिशियल Website, ये Website का लिंक आप देख सकते हैं, ये Website का लिंक दिख रहा है, और बाकी मैंने सारे लिंक नीचे डाल दिए हैं, वहाँ से आप जाइए, इसमें Apply करिए। अभी फॉर्म चालू हो चुके हैं। थोड़ा अगर नीचे चले दोस्तों, यहाँ पर आपको यहाँ पर जो न्यूज़ अपडेट्स दिख रहे हैं, इसमें आपको दिखेगा इंफॉर्मेशन बुलेटिन। इंफॉर्मेशन बुलेटिन होता है मतलब कि सारी जानकारी जो इस recruitment, अब देखिए recruitment के लिए ही है, क्योंकि ये आगे चल के भाई इसमें जो आपका है आगे चल के ये recruitment के लिए ही काम आएगा, ये एग्ज़ाम जॉब के लिए ही काम आएगा। तो आप समझ सकते हैं कि जॉब के बारे में पूरा ये notice रहेगा। आप इसमें देखेंगे कि आपको आने वाले समय में इस एग्ज़ाम के ज़रिए कैसे जॉब मिलेगी, वो सारे इसमें लिखे हुए हैं पॉइंट। हम इसी को डिस्कस करेंगे। इंग्लिश वाला notification डिस्कस होगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो आज ही का notice है ये, Haryana अध्यापक पात्रता परीक्षा Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा शिक्षा निदेशालय सेकेंडरी शिक्षा विभाग Haryana पंचकुला के निर्देश अनुसार Haryana अध्यापक जो आपका एग्ज़ाम होगा लेवल थ्री pgt को कहा जाएगा, और जो कि आपका दो दिसंबर को हो रहा है, और लेवल टू टीजीटी और prt का एग्ज़ाम आपका जो होगा वो तीन दिसंबर को होगा, रविवार होगा उस दिन, जो उस दिन डे आ रहा है वो संडे रहेगा, को करवाया जा रहा है। परीक्षा से संबंधित सूचना इंफॉर्मेशन बुलेटिन जो है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में प्रो, प्रोवाइड करी है Website ने, वो लिखा है। आप इसमें फॉर्म भर सकते हैं आज से लेकर, फॉर्म चालू है, आपके पास दस दिन का समय है, काफ़ी कम समय दिया गया है इसमें फॉर्म भरने का। हम देखते हैं ctet में तो फिर भी काफ़ी लंबा समय होता है, इसमें आपका देखेंगे, इसमें आप देश भर से फॉर्म भर सकते हैं। आप अगर केरला, कर्नाटका, असम, मेघालय, मणिपुर से हो, उस वहाँ से आप वीडियो देख रहे हैं, उड़ीसा, गुजरात, महाराष्ट्र से, दिल्ली से आप इस फॉर्म को भर सकेंगे। सभी आप सभी के लिए ये recruitment के लिए ज़रूरी है ये एग्ज़ाम।
Teacher बनने के लिए ये एग्ज़ाम देना ज़रूरी है। और मैं ऐसा नहीं कह रहा कि आप haryana का ही दीजिए, आप ctet भी दे सकते हैं, लेकिन अभी haryana के फॉर्म निकले हुए हैं और ये notification में शॉर्ट वाला notice है, अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। और इसमें आप 10 नवंबर तक फॉर्म भरेंगे रात के 12 बजे तक, मतलब कि जैसे ही आपका अगला दिन, जैसे कि आपका जैसे ही आपका 11 नवंबर चालू होगा उससे पहले पहले भरा जाएगा ये फॉर्म। Online आवेदन कर सकते हैं। देखिए आप इसमें Online फॉर्म भरेंगे, जो लिंक आपको दिए गया दिया गया है उससे ही आपको जाके फॉर्म भरना है। इसमें Fees का समय भी सेम रहेगा, फॉर्म के Fees का समय भी सेम रखा गया है। अभ्यर्थी अपने यहाँ पर आपको Documents अपलोड करने और सारी चीज़ें जो भी करनी होंगी वो आप कर सकेंगे। आपको यहाँ पे 11 और 12 नवंबर दो दिन ऐसे हैं जिसमें आप अपने फॉर्म्स में करेक्शन कर सकते हैं, अपने फ़ोटो में, सिग्नेचर में, अंगूठे के निशान में और लेवल जो आपने डाला है। मान लीजिए आपको pgt में Apply करना था, आपने prt गलती से कर दिया है, किस वजह से, वो pgt था और वो prt था, तो आपने आर आर वाले को जी समझ के वहाँ पे कर दिया, वो कुछ भी हो सकता है। और विषय के चयन लेवल 2 और 3 या फिर जाति के रिलेटेड जो भी आपका रहेगा उसमें आप करेक्शन जो है इन दोनों दिनों में कर सकेंगे। याद रखिएगा इसके अलावा जो बाकी पॉइंट बचेंगे फॉर्म के अंदर उसमें आप करेक्शन नहीं कर सकते, इसीलिए उनमें तो आप कैसे भी गलती मत करना। फिर इसमें एक और चीज़ है, दिनांक आप देखेंगे संशोधन करते समय अगर अभ्यर्थी एससी haryana के अन्य जाति, देखिए कुल मिला के वही है, आप सारे पॉइंट सही सही भरिएगा, कोई गलती मत करिएगा। गलती करेंगे तो उसके चीज़ें लिखी गई हैं कि आप किस चीज़ में चेंज कर सकते हैं, जिसमें नहीं होगा उसमें आप चेंज नहीं कर सकेंगे दोस्तों, इसलिए आपको पहले ही फॉर्म में करेक्ट सारी चीज़ें देनी है। काफ़ी कम समय लग रहा है मुझे, काफ़ी कम समय है भाई, दस दिन में कुछ भी नहीं होता है। आप all India बेस पे फॉर्म भरवा रहे हो और सिर्फ दस दिन दे रहे हो, दस दिन तो मुझे लगता है अपडेट पहुँचने में लोगों तक समय लग जाएगा, कम से कम इसमें वन मंथ का देना चाहिए था। अब जो भी है मैं आपको बता रहा हूँ ये सब। तो ये notice है आपका, इसमें आप चलते हैं notification. अब देखिए इसके आगे आ जाता है हमारा डेट कि किस डेट पर क्या हो रहा है। तो आप 10 नवंबर तक फॉर्म भरेंगे, 11 और 12 नवंबर के डेट में आप करेक्शन कर सकते हैं फॉर्म के अंदर। फॉर्म में कोई भी त्रुटि या मिस्टेक हो जाती है, गलती हो जाती है, उसके अंदर आप क्या-क्या करेक्शन कर सकते हैं वो आपको मैंने बता दिया है। एडमिट कार्ड आपका आ रहा है 24 नवंबर को, ये डेट बता दी गई है, ये बिल्कुल फाइनल डेट रहेगा। ये 24 नवंबर को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा एग्जाम का, क्योंकि आप देख रहे हैं दोस्तों एग्जाम का समय काफ़ी जल्दी आ रहा है। ये, ये आपका देख रहे थे, मैंने आपको बताया कि दिसंबर में ही काफ़ी जल्दी एग्ज़ाम हो रहा है इसका। आपके पास एक महीना भी नहीं है, तो तैयारी उस लेवल की आपकी रहे। यहाँ पर notification डिस्कस कर लेते हैं। Notification में बोला है ये htet बोलते हैं इसको, haryana tet, और इसके अंदर all India से फॉर्म भर सकते हैं कैंडिडेट। अगर आप मान लीजिए यहाँ पर अगर आप अनुसूचित जाति से और डिसेबिलिटी से आ रहे हैं तो आपको, और haryana के ही हैं, तो आप सौ रुपये फॉर्म के भरेंगे लेवल वन के लिए। लेवल थ्री हमारा pgt था और लेवल टू आपको मैं दिखाना चाहता हूँ दोबारा से इस चीज़ को। ये देखिए pgt लेवल थ्री था और उसके बाद फिर टू और फिर इस तरीके से, यानी पहला आपका लेवल जो होता है, लेवल मतलब क्या होता है दोस्तों, आप पढ़ाई करने जा रहे हैं स्कूल में तो शुरू में आप फर्स्ट टू फिफ्थ पढ़ेंगे तो लेवल वन हो गया, फिर सिक्स टू एट पढ़ेंगे तो लेवल टू, फिर आपका नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक जो पढ़ रहे हैं तो वो आपका हो जाएगा लेवल थ्री। तो इस तरीके से तो लेवल वाइज बढ़ता है कैंडिडेट अपने स्टूडेंट जो होता है अपने स्कूल्स के अंदर एजुकेशन में। तो उसी तरीके से फॉर वन लेवल ओनली तो आपके पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे, लेवल टू के लिए नौ सौ रुपये लेंगे और बारह सौ लेंगे लेवल थ्री के लिए। अगर कोई कैंडिडेट इनमें सेपरेटली तीनों में Apply करता है तो वो तीनों का अलग अलग से फ़ीस पे करेगा, टोटल जो भी इसका आएगा वही फ़ीस वो पे करेगा। और फॉर ऑल कैंडिडेट जो अनुसूचित जाति और डिसेबिलिटी में नहीं आते और हरिया-, haryana के ही हैं, चाहे वो जनरल ही हो, तो भी वो हज़ार रुपये वन लेवल के, सेकंड के अट्ठारह सौ और चौबीस सौ थर्ड वाले के यानी pgt के फिल करेंगे, सबमिट करेंगे। और बाकी जो दूसरे राज्य के लोग रहेंगे उनके लिए भी यही सेम लागू होगा जो आपने सेकंड, सेकंड रो में देख पा रहे हैं। बात कर लें फॉर्म के डेट्स की, तो फॉर्म के डेट्स मैंने आपको बताया दस नवंबर तक फॉर्म भरिए और करेक्शन इन पार्टिकुलर्स तो दो दिन का समय रहेगा। इंपॉर्टेंट ये कुछ पॉइंट है, इसको रीड कर सकते हैं। हम यहाँ पर जो notification में डिस्कस करेंगे इसके बारे में डिस्कस करेंगे, हम eligibility डिस्कस करेंगे, स्केड्यूल एग्जाम का कब है और कौन से लैंग्वेज में क्वेश्चन पेपर मिल रहा है, एग्जाम का Syllabus क्या है, हर एक चीज़ इसका डिस्कस करेंगे। जहाँ पर भी आपको गवर्नमेंट की गवर्नमेंट दिख रहा है इसका मतलब वो Govt. of Haryana की बात हो रही है। बोर्ड दिख रहा है तो बोर्ड आपको haryana बोर्ड की बात करी जा रही है, जो haryana का एजुकेशन बोर्ड है। इस तरीके से रहेगा आपका ये। एप्लीकेबिलिटी इसमें Apply करने की क्या रहेगी, eligibility की बात करते हैं। जो लोग, जो लोग पहली से बारहवीं तक में किसी भी क्लास में पढ़ाना चाहते हैं, किसी भी स्कूल में India में, पूरे India में आप किसी भी स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, इस फॉर्म को भर दीजिए, आप पढ़ा सकते हैं। इस एग्ज़ाम के बाद आप उस, आप पढ़ा सकते हैं स्कूल्स के अंदर। इम्पोर्टेंट नोट दिए गए हैं यहाँ पर। मिनिमम क्वालिफिकेशन जानते हैं हम, prt के लिए रहेगा आपका बारहवीं पास होना जरूरी रहेगा पचास प्रतिशत के साथ, और और आपका दो साल का डिप्लोमा यानी कि आपका डी एल एड यानी कि डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन के अंदर भी होना चाहिए, जो भी उसका नाम रहेगा वो होना चाहिए, दो साल का होना चाहिए। आप उसके फाइनल ईयर में अपीयरिंग होंगे या फिर आप पास होंगे तो आप Apply कर सकते हैं। मतलब कि दो साल का डिप्लोमा पास वाला कैंडिडेट डी एल एड वाला और या फिर फाइनल ईयर वाला और साथ में बारहवीं पास पचास प्रतिशत के साथ या उससे ऊपर तो फॉर्म भरेगा, पहली से पाँचवीं के लिए Apply कर सकेगा। या फिर बारहवीं पास पैंतालीस प्रतिशत प्रतिशत के साथ और बाकी सारी चीज़ें आपकी होंगी तो भी आप Apply कर सकते हैं, लेकिन वो फिर कैटेगरी वाइज हो जाएगा। अगर आप यू आर से Apply कर रहे हैं तो पहले वाले पॉइंट को फॉलो करना। बी एल एड वाले भी Eligible हैं यहाँ पर। अगर बात करें बी एड वाले, पहली से पाँचवीं के लिए अब बी एड वाले Eligible नहीं है, जो prt के लिए होते थे वो सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि अब आप Eligible नहीं है, आपको अगर Apply करना है पहली से पाँचवीं में तो आप या तो डी एल एड करिए, बी एल एड करिए, बी एड वालों को हम Eligible नहीं मानते अब अब से ऐसा रूल है दोस्तों। और बाकी ये नोट में देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं, वही जो मैंने आपको बोला वही सेम है और यहाँ पर इन्होंने भी वही बोला है। ये सुप्रीम कोर्ट का नोट दिखाया गया है जजमेंट का, ये इन्होंने कैटेगरी के हिसाब से दिखाया है, हम जो बात कर रहे हैं वो दूसरी चीज़ की बात कर रहे हैं। अगर आपको सिक्स टू एट पढ़ाना है टीजीटी में सोशल स्टडीज़ में तो आपका बैचलर पास होना चाहिए, डिग्री किसी भी फील्ड में सोशल स्टडीज़ में होना चाहिए पचास प्रतिशत के साथ। एंड एज अ सब्जेक्ट आपने जो है सोशल साइंस जो है टीचिंग सब्जेक्ट होना चाहिए आपका इन बीटीसी के अंदर या फिर आपका जेबीटी या फिर डीएड के अंदर, डिप्लोमा इन एजुकेशन को डीएड कहा जाता है। तो ये सारा आपका रहेगा। मतलब कि टीजीटी में Apply करने के लिए ग्रेजुएट होना ज़रूरी है सोशल साइंस में, अगर सोशल साइंस में पढ़ाना चाह रहे हैं। दूसरा आपका जो है बीटीसी पास रहना ज़रूरी है या फिर डीएड पास होना ज़रूरी है। ये सब eligibility रहेगी टीजीटी पे। बाकी पॉइंट यहाँ पे दिए गए हैं, आप इसको रीड करेंगे। टीजीटी साइंस के लिए आप देख लेंगे, टीजीटी मैथ्स के लिए आप यहाँ से देख लेंगे और हिंदी और बाकी सारा आप यहाँ से देख सकते हैं। Punjabi, Urdu, physical education, home science. भाई देखिए कितने सारे सब्जेक्ट दोस्तों पढ़ाने के लिए आपको Eligible रखा जाएगा यहाँ से। pgt में अगर आप Apply करना चाह रहे हैं, आप pgt में हिंदी, इंग्लिश, ज्योग्राफी ये सारे सब्जेक्ट्स में आप पढ़ा सकेंगे। आपके लिए आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए। इंग्लिश सब्जेक्ट में अगर आप इंग्लिश सब्जेक्ट को पढ़ाना चाह रहे हैं ninth, tenth, eleven, twelfth classes को स्कूल्स में, कोई भी स्कूल दोस्तों पूरे India में Eligible हो जाता है ये एग्जाम, काफ़ी बड़ी बात है। विद एटलीस्ट पचास percent marks from a recognise university and पचास प्रतिशत मार्क्स होने चाहिए आपके मास्टर डिग्री में, और इसके अलावा बीएड भी पास वाले Apply कर सकते हैं। अभी ऐसे कैंडिडेट के डाउट रहते हैं कि भाई बीएड वाला सिक्स टू एट में Apply करेगा या नहीं करेगा, तो वहाँ कर देगा, लेकिन एक से पाँच में Apply नहीं कर सकता है वो।
तो ये, ये है आपके सारे Qualifications, इसको आप देख लेंगे यहाँ से। पॉलिटिकल साइंस का अलग रहेगा और संस्कृत और इनसे बायोलॉजी, फिजिक्स, भाई ये काफ़ी अच्छे अच्छे सब्जेक्ट के टीचर होते हैं। अगर आप इनमें बनते हैं तो काफ़ी अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप इसमें Apply करें। ये नोट में कुछ पॉइंट है, इसको डिस्कस नहीं कर रहे हैं हम, आप इसको पढ़ना। और एमसीक्यू में एग्जाम होगा, हर क्वेश्चन एक एक नंबर का रहेगा, चार ऑप्शन उसके आपको मिलेंगे क्वेश्चन के, और नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी इस एग्जाम में। ये इसका, इस एग्ज़ाम का पैटर्न है। पहली से पाँचवीं के लिए भी एमसीक्यू रहेगा, हर क्वेश्चन एक एक नंबर का होगा, चार ऑप्शन मिलेंगे, आपको करेक्ट करना होगा उसमें से कौन सा सही है उस क्वेश्चन का आंसर। और अगर आप रॉन्ग करते हैं तो मार्क्स नहीं काटा जा रहा है यहाँ पे। और prt के लिए 150 क्वेश्चंस पूछ रहे हैं और वन, 150 क्वेश्चन पूछ रहे हैं। और अगर टाइम ड्यूरेशन की बात करें दो घंटे और 30 मिनट, यानी कि आप देखेंगे तो ये 150 मिनट्स ही दे रहे हैं आपके एग्जाम में। एग्जाम में Syllabus जो आ रहा है वो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी आ रहा है, जिसके अंदर 30 एमसीक्यू 30 नंबर का, लैंग्वेजेस में भी 30 एमसीक्यू 30 नंबर, लैंग्वेजेस में हिंदी के प-, 15 एमसीक्यू, इंग्लिश के 15, दोनों के रहेंगे। और जनरल स्टडीज़ के 30 एमसीक्यू 30 नंबर का रहेगा। और इसमें आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 10 एमसीक्यू ला रहा है इसमें, और रीजनिंग एबिलिटी भी 10 ला रहा है, और haryana की जीके और अवेयरनेस से 10 एमसीक्यू आ रहे हैं, 10-10 क्वेश्चन आ रहे हैं, आप समझ सकते हैं। मैथ्स में आपके 30 क्वेश्चन रहेंगे। ये, ये Syllabus prt का रहेगा, ये फि-, फिक्स्ड रहेगा सबके लिए, ये फिक्स्ड है पहली से पाँचवीं के लिए सारा Syllabus फिक्स्ड है। लैंग्वेजेस में हो सकता है लैंग्वेजेस आप चूज़ करेंगे उसके बेस पर रहेगा, वो मैं आगे बता रहा हूँ। 150 क्वेश्चंस रहेंगे। और nature and standard of questions की बात करें तो जो आपका चाइल्ड डेवलपमेंट और पेडागॉजी रहेगा will will focus on educational psychology of teaching की जो साइकोलॉजी होती है ना पढ़ाने की और स-, समझने की, लर्न करने की, छः से ग्यारह के एज में वो आपको पढ़नी है इस, इस Syllabus में। कि भाई हम अगर आप जैसे आप तो Apply कर रहे हैं जॉब के लिए, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कैंडिडेट या स्टूडेंट जिसको आप पढ़ाने वाले हैं उसकी क्या जो है साइकोलॉजी रहती है छः से ग्यारह साल के बीच में जब वो अपना एजुकेशन कर रहा होता है, जब वो फर्स्ट टू फिफ्थ क्लास के बीच में ही पढ़ रहा होता है, तो उसके हिसाब से आपको ये चीज़ें अंडरस्टैंड करनी है, जिससे कि आप उस अपना परफॉर्मेंस उस तरीके से दे पाएँ स्कूल्स के अंदर पढ़ाते समय। तो ये सारा Syllabus उसके रिगार्डिंग रहेगा। तो ये सारे पॉइंट हैं दोस्तों, ये सारे आपके Syllabus हैं। क्वालिफाइंग मार्क्स की बात कर लें तो आपको जो है हर कैटेगरी वालों को अगर वो रिजर्वेशन में नहीं आ रहे तो वो 60% मार्क्स यानी कि कम से कम 90 नंबर आप लाइए 150 में से इसको पास करने के लिए। अगर आप रिजर्वेशन में हैं तो 50%, 55% लाइए, ये आपके लिए लिख-, लिखे गए हैं। और अगर आप TGT पे Apply करेंगे तो उनके में भी एमसीक्यू रहेंगे, 150 एमसीक्यू है सेम आप देख सकते हैं। इनका Syllabus थोड़ा अलग रहेगा, Syllabus इनका ऑलमोस्ट सेम है, सब्जेक्ट स्पेसिफिक, यानी कि आप अगर TGT मैथ्स पे Apply करेंगे तो आप मैथ्स के 60 क्वेश्चन करने वाले हैं अपने एग्जाम में।
इस तरीके से होगा। Nature and standard of questions आप देख सकते हैं। ये 11 से 16 साल के बच्चे के बच्चे की क्या साइकोलॉजी होती है वो आपको अंडरस्टैंड करनी होगी। चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी के अंदर वो उसका Syllabus ही वही है, आप उसको देख लेंगे। ये सारी चीज़ें दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आ, इसके बाद इसमें भी साठ परसेंट मार्क्स लाइए पास करने के लिए। नेगेटिव मार्किंग इसमें भी नहीं है, pgt में भी नहीं है, सबका Syllabus ऑलमोस्ट सेम है। लेवल की बात करें दोस्तों, pgt में Apply करने के लिए लेवल जो होगा एग्जाम का पोस्ट ग्रेजुएट लेवल का होगा और ग्रेजुएशन वाले पोस्ट पे ग्रेजुएशन लेवल का, जिसकी जो क्वालिफिकेशन रहेगी वही उसका Syllabus का लेवल रहे, उसका एग्जाम का हार्डनेस का लेवल रहेगा। अब हम बात करते हैं, आप जो है क्वेश्चन पेपर के सैंपल देख सकते हैं, एनेक्सर वन में इसी notification में मिलेगा आपको। एग्जाम का स्केड्यूल मैंने आपको बता दिया था और जो सब्जेक्ट रिलेटेड है उसको छोड़कर बाकी पूरा एग्जाम हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा। ये जो htet का सर्टिफिकेट होता है ये सेवन ईयर के लिए वैलिड रहता है। सात साल के अंदर अंदर आप कहीं भी recruitment ले सकते हैं, उसके बाद ये वैलिड नहीं रहेगा, फिर इस कागज़ का कोई काम नहीं रहेगा जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है। एग्जामिनेशन सेंटर की बात कर लेते हैं। यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर जो होगा ये haryana में भी और haryana के बाहर भी बाहर भी सेंटर होगा इसका, haryana राज्य के बाहर भी इस एग्जाम का सेंटर होगा। Apply कैसे करना है ये मैं आपको आगे बताने वाला हूँ इसके अंदर, ये आप यहाँ से देख सकते हैं पॉइंट। भाई एग्ज़ाम कैसे लेंगे, एग्ज़ाम आपका कंप्यूटर पे लिया, ओ एम आर पे लेंगे, ओ एम आर पे। कम, ये कंप्यूटर ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा, एक शीट पर एग्ज़ाम होगा और उसमें भी आपको सारा ऐसे पैराग्राफ भर के नहीं आने हैं। सिंपल आपको एक ओ एम आर शीट पर अपने ऑप्शन, क्वेश्चन के ऑप्शन को डार्क करना होगा पेन से, एक सर्कल से दिए होंगे एक पेज पे, उसको डार्क कर देंगे, वो मशीन से चेक होते हैं और मशीन से स्कैन होकर उसका रिजल्ट बनता है। फोटोग्राफ की बात करें, जैसे ये कैंडिडेट, ये जो कैंडिडेट की जिसकी भी फोटो दिखाई गई आपको, फोटो इस तरीके की हो कि पीछे जो फोटो के पीछे की जो चीज़ आ रही है वो वाइट कलर की हो और आपका जो भी आपने कोई भी ड्रेसअप हो सकता है, कोई भी ड्रेस हो सकती है, उसमें कुछ भी मना नहीं है। साठ परसेंट कम से कम दिखना चाहिए फोटो और सिग्नेचर दोनों ही कम से कम साठ परसेंट दिखना चाहिए।
तो बाकी ये सारे पॉइंट हैं और अनफेयर मीन्स वाले पॉइंट भी आप रीड करेंगे। अनफेयर मीन्स वाले बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ये अगर आपसे गलती भी हो जाती है ना अगर एग्जाम के प्रोसेस को फॉलो करने में, तो वहाँ पे आपकी recruitment, जो आपका recruitment के लिए एग्ज़ाम हो रहा है, ये तो कैंसिल होगा ही, और इसके अलावा और भी एक्शन हो सकते हैं। ये टेस्ट के एग्ज़ाम के रिलेटेड सेंटर से रिलेटेड इंस्ट्रक्शन है, इसको आप रीड करना है यहाँ से। Use only black ball point pen. अब देखिए यहाँ पर कैंडिडेट को ब्लैक कलर का पेन लेके जाना है, ब्लैक जो आपका इंक वाइज ब्लैक हो, जैसे सपोज मानिए ब्लू पेन होते हैं, ग्रीन होते हैं, रेड होते हैं, वैसे ही ब्लैक पेन होता है जो इंक से आपका जब वो लिखे आप उससे तो ब्लैक कलर में राइट करें, लिखे, ऐसा पेन लेकर जाएं और बॉल पेन लेकर जाएं, जेल वाले को ना लेके जाएं या दूसरा कोई ना लेकर जाएं। सिंपल इतना ही करना है आपका। वो पाँच रुपये में दस रुपये में आ जाते हैं वो पेन, जो भी आपके वहाँ पे होगा स्टेशनरी पे जाइए, उस पेन को लीजिए और वही पेन को आपको लेके जाना है। स्पेशल प्रोविज़न और यहाँ पर आंसर की से रिलेटेड बात करें तो आंसर की आपको haryana का जो बोर्ड है, स्कूल एजुकेशन बोर्ड है, वो अपने ऑफिशियल Website पर डालेगा और उसमें आपको फिर उस तरीके से आप अपने आंसर की को देख पाएंगे। कंटेंट और Syllabus की बात करते हैं दोस्तों कि लेवल वन prt के लिए चाइल्ड डेवलपमेंट और पेडागॉजी के लिए जो Syllabus रखा गया है ना, वो Syllabus क्या है, वो Syllabus है आपका influence of heredity and environment और सोशलाइजेशन प्रोसेसेस में आपका social and social world and children, teacher, parents और पीयर्स आएगा। उसके अलावा पियागेट और कोहलबर्ग एंड विकोट स्काई, ये सारी चीज़ें आएंगी। और इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर multi dimensional intelligence, language, thoughts, gender as a social construct, उसके अलावा यहाँ पर जेंडर रोल्स, जेंडर बियास, उसके बाद एजुकेशनल प्रैक्टिस, और ये सारी चीज़ें आपके Syllabus में रहेंगी। ये prt का Syllabus है, ये आपका चाइल्ड डेवलपमेंट का Syllabus है। यहाँ से आप देख सकते हैं ये काफ़ी लंबा Syllabus रहेगा। सेकंड पार्ट में लैंग्वेज का Syllabus रहेगा, हिंदी का Syllabus आप देख लेंगे यहाँ से। इंग्लिश का आप देखेंगे तो इंग्लिश में क्या पूछा जा रहा है भाई, इंग्लिश में दो अनसीन प्रोस, प्रोस पैसेज दिए जाएंगे आपको, लिटरेचर के और नैरेटिव और साइंटिफिक बेस पर रहने वाले हैं वो, और ग्रामर रहेगी, वर्बल एबिलिटी होगी। पेडागॉजी लैंग्वेज डेवलपमेंट में आप देखेंगे तो यहाँ पर भी एक्विसिस, एक्वी, एक्विसिस, सीजन एक्विसीजन और इसके अलावा प्रिंसिपल्स और प्रिंसिपल ऑफ लैंग्वेज टीचिंग और इसके अलावा बाकी सारा ये जो आपका पॉइंट दिया गया है इवेल्युएटिंग लैंग्वेज कॉम्प्रिहेंशन और प्रोफिशिएंसी स्पीकिंग, लिसनिंग, रीडिंग और राइटिंग आपको आनी चाहिए इंग्लिश लैंग्वेज की। इसके अलावा टीचिंग में आपका टेक्स्ट बुक और multimedia material, multilingual resource of the classroom, remedial teaching, ये सब आनी चाहिए। ये सारे पॉइंट आपका रहेगा prt में। जनरल स्टडीज़ का Syllabus दिया गया है, ये सारा अभी हम prt का डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों, यानी पहली से पाँचवीं को prt कहा जाता है। और दूसरे के बाद छः से आठ जो है वो P TGT में आ जाते हैं और उसके लिए आपका पेडागॉजी और चाइल्ड डेवलपमेंट का Syllabus अलग होगा। मैं आपको बता दूं जो जो कॉमन सेक्शन है जो हर पार्ट में आ रहे हैं, pgt में भी, TGT में भी और prt में भी, उनमें आपका Syllabus अलग रहेगा। जैसे चाइल्ड डेवलपमेंट का टॉपिक है तो आपका Syllabus अलग होगा और prt वालों का अलग होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा आप, क्योंकि ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपका। यहाँ से आप सारा Syllabus देख लेंगे, ये काफ़ी लंबा Syllabus आपका यहाँ दिया गया है, ये बहुत लंबा Syllabus रहेगा हिंदी का। अभी उर्दू का चल रहा है अभी आपके सामने स्क्रीन पे। उर्दू लैंग्वेज में आपको जैसे पढ़ाने के लिए Apply करना है, संस्कृत के टीचर के लिए Apply करना है, तो उसके लिए जिस पे भी आपको Apply करना है उसका खुद का स्पेसिफिक लैंग्वेज का तो Syllabus रहेगा ही। उसके अलावा आपका जनरल टॉपिक्स में जैसे कि इंग्लिश आ जाता है, कॉम्प्रिहेंशन, रीजनिंग, एबिलिटी, ये सारी चीज़ें आती हैं जो कि जनरली हर एग्जाम में आती हैं दोस्तों। अब मैं थोड़ा इसमें ऊपर चलता हूँ, थोड़ा इसमें एक, एक पॉइंट आया था सिक्स टू एट। TGT जो होते हैं दोस्तों वो सिक्स टू एट के लिए रहते हैं, pgt जो होते हैं वो ग्यारह बारह के लिए रहते हैं। तो एक करेक्शन है यहाँ पर, जो नौवीं दसवीं होंगी वो TGT टीचर्स के लिए आती हैं, वो pgt में नहीं आएंगी। वो pgt में सिर्फ ग्यारह और बारह वाले जो होते हैं उनको PGT लोग पढ़ाते हैं। अब उनका Syllabus यहाँ दिया गया है, इसको आप रीड करना। मैं जल्दी से इसको नीचे कर लेता हूँ थोड़ा और, क्योंकि Syllabus ही है सारा और कुछ भी नहीं है इसके अंदर। आप अपने हिसाब से अपना Syllabus देखेंगे यहाँ से। Syllabus यहाँ से यहाँ पे आपका एंड Syllabus जहाँ भी एंड हो रहा है, ये देखिए म्यूज़िक, और ये म्यूज़िक के बाद यहाँ पर आपका एंड हो गया है ये। नहीं, pgt भी जो है दोस्तों वो भी आपके नौवीं से बारहवीं रहते हैं, मतलब TGT आपके TGT भी आते हैं नौवीं बारहवीं में और pgt भी आते हैं, दोनों के दोनों ही होते हैं यहाँ पर ग्यारहवीं और नौवीं और दसवीं क्लास को पढ़ाने के लिए। बात करें prt में सैंपल क्वेश्चंस आप देख सकते हैं आपके किस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं। इस तरीके का क्वेश्चन आपका आ सकता है। ये एक सैंपल दिखाया गया है, इस तरीके से आपको क्वेश्चन पेपर दिखेगा जब आप वहाँ पर जाएंगे एग्जाम देने सेंटर में, तो आपको इस तरीके से दिखने वाला है पूरा एग्जाम का पैटर्न। तो ये सारा पैटर्न दिया गया है। इसके बाद ओ एम आर शीट आपको इस तरीके से दिखेगी दोस्तों, ये होती है O M R sheet. O M R मतलब हो जाता है एक ऐसी शीट होती है जिसके ऊपर आपको इस तरीके से रोल नंबर फिल करना होता है इस बॉक्स में, जो भी आपका नंबर हो। सपोज मानिए आपका रोल नंबर है वन टू, फिर है आपका यहाँ पे सेवन फोर थ्री सिक्स फाइव। मान लीजिए ये आपका रोल नंबर है तो आप पहले यहाँ लिखेंगे, उसके बाद इस वन को इस तरीके से सर्कल फिल कर देंगे इस तरीके से, उसके बाद आपको यहाँ पर इस वाले लाइन में टू को फिल कर देंगे, फिर यहाँ पे आप इसमें जो है सेवन को फिल करेंगे, फिर फोर जो आपका यहाँ पर होगा इसको फोर को फिल कर देंगे, फिर थ्री यहाँ पर इस तरीके से रहेगा इसको फिल करेंगे। इस तरीके से आपको इस पूरा रोल नंबर फिल करना होता है। बुकलेट का सेट नंबर यहाँ डालना होता है, उसके बाद जो भी सेट होता है उसके आगे आपको उसको सर्कल करना है, इस तरीके से रहेगा। ये तो आपका जनरल कॉमन सी चीज़ें होती है जो आपको करनी होती है इसके अंदर। इसके अलावा ये क्वेश्चन में आप जैसे मान लीजिए आपको लगता है कि यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर फाइव है उसका ऑप्शन थर्ड जो है करेक्ट है, तो आप थर्ड वाले सर्कल को, थर्ड वाले ऑप्शन को ऐसे डार्क करेंगे। आपको लगता है थर्टी सिक्स का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है तो आप फोर्थ पे ऐसे कर देंगे। आपको लगता है सिक्सटी फाइव का जो है सेकंड ऑप्शन करेक्ट है तो आप उसको सर्कल कर देंगे। अब ऐसे में क्या है, आप जैसे मान लीजिए एक को सर्कल करा आपने और आपको फिर बाद में लगता है इसका ऑप्शन ये नहीं है, आप ये वाला है, तो आप उसको जो है ना काटेंगे ना कुछ करेंगे। आप फ्लूट और ऐसा कुछ भी यूज़ नहीं करते या मना करा जाता है साफ साफ कि आप ऐसी चीज़ें यूज़ ना करेंगे नहीं करेंगे, तो आपको पहले ही सारी कुछ चीज़ें करके ही करनी होंगी। रफ शीट मिलती है यहाँ पे सेंटर में, आप पहले उसको प्रैक्टिस करिए, उसके बाद ही यहाँ पर आप अपना फाइनल सबमिशन दीजिए अपने आंसर का। सारे पॉइंट हमारे यहाँ कवर हो चुके हैं, ओ एम आर शीट ही दी गई है पूरी। अब बात करें यहाँ पर तो ये पूरा आपका हो गया है notification डिस्कस। अब देखिए यहाँ पर फॉर्म की फ़ीस बता दी है मैंने, फॉर्म की फ़ीस तो सबसे पहले पेज पर ही डाल दी है। फॉर्म की फ़ीस देखिए यहाँ पर फॉर्म की फ़ीस डाली हुई है। उसके बाद इन्होंने बोला Syllabus, सिलेक्शन प्रोसीजर सब कुछ बताया। सिलेक्शन प्रोसीजर बेसिकली यहाँ पे कोई जॉब नहीं मिलेगी, यहाँ पर सिर्फ एक फाइनल एक सर्टिफिकेट मिलेगा, उसको आप दिखाएंगे, जमा करेंगे जहाँ भी recruitment हो रही है जिस भी स्कूल में India में, वहाँ पे आप उसको दिखा के फिर आप जॉब ले पाएंगे, उसके बिना नहीं ले पाएंगे। स्पेशली haryana स्टेट में तो ये पूरे में रहेगा ही वैलिड, all India भी रहेगा, लेकिन all India में ctet ज़्यादा अच्छा रहता है क्योंकि वो उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है। मतलब एज़ कंपेयर अगर हम बात करें स्टेट के, तो वो लोग क्योंकि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट का है तो वहाँ पर तो all India वैलिड वो, वो भी रहेगा और ये भी रहेगा, फ़र्क दोनों में ज़्यादा कुछ खास है नहीं। देखिए यहाँ पर अगर बात करें, ये Apply करने का होगा, आपको क्लिक here यहाँ पर क्लिक करना होगा। नए रजिस्ट्रेशन के लिए आपको I agree कर देना है, सबमिट एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखते हैं जैसे कि ये एंटर नेम, क्रिएट पासवर्ड, यहाँ से आप जो भी पासवर्ड बनाएंगे बना लेंगे अपना। उसके बाद मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डालेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको यूनिक आईडी जो है, आपको आधार नंबर, पैन कार्ड कुछ भी एक चीज़ देनी होगी। ये सारी चीज़ें डिटेल सबमिट कर देंगे यहाँ से इसको टिक करके।
और उसके बाद सबमिट करेंगे। ये आपका रजिस्ट्रेशन हो रहा है दोस्तों, इसके बाद आपका फॉर्म भराया जाएगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और कुछ कॉमन से डिटेल्स, आपका नाम, फादर नेम, इन्हीं की डिटेल्स की ज़रूरत होती है। रजिस्ट्रेशन के बाद आप अपना पोस्ट सिलेक्ट करते हैं कि आपको pgt Apply करना है, टीजीटी Apply करना है, prt Apply करना है, तीनों पे भी कर सकते हैं। तो आप पहले चुन लेंगे किस पे Apply करना है, उसके बाद उन सबकी पोस्टों के बाद आप बताएंगे उस पोस्ट के अंदर भी आपको किस सब्जेक्ट पे Apply करना है वो आपको बता देना है। और इस तरीके से आप पूरा डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे। फॉर्म के अंदर कैटेगरी सर्टिफिकेट, मार्कशीट, सारी चीज़ें सबमिट करके ही आप जो है फाइनली आगे बढ़ेंगे और फीस पेमेंट करेंगे एंड में, और फिर उसको सबमिट कर देंगे। और उसका प्रिंट ज़रूर लेना दोस्तों, प्रिंट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है इस जॉब के लिए, इस जॉब के लिए नहीं हर फॉर्म के लिए, क्योंकि प्रिंट ही आपसे मांग, आगे मांगा जाएगा कि आपके पास क्या प्रूफ है कि आपने फॉर्म जमा किया था। और ये खासकर उन लोगों के साथ भी हो जा, सबके साथ होता है दोस्तों। आप एग्ज़ाम दे दी, दे देंगे, सब कर देंगे, जब आप रिक्रूट बाद में जा रहे होंगे, जब आप फाइनली अपने मार्कशीट को देखने, मार्कशीट को लेने जाएंगे, जहाँ भी ये बोर्ड डालता है मार्कशीट को, वहाँ से आपको पूछा ज़रूर जाएगा आपका प्रिंट दिखाइए फॉर्म का, तो वो मांगा जा सकता है। तो इस वजह से आप उसका प्रिंट ले लेना, क्योंकि आपको कुछ नहीं करना होगा, सिर्फ उसका कॉपी करना है, उसको डाउनलोड कर लेना उस प्रिंट को, प्रिंट के पेज को, और कुछ भी नहीं होगा। बात करें अगर कैंडिडेट पूछ रहा है, अगर कोई कैंडिडेट ऐसा पूछना चाह रहा है कि एक से ज़्यादा, क्या एक से ज़्यादा फॉर्म भरे जा सकते हैं, तो आप सिंपल क्या करिए, आप सब पे Apply करना चाहें सब पे Apply कर दीजिए, अलग-अलग से, अलग-अलग फ़ीस पे होगी दोस्तों सबकी, बस ये फ़र्क रहेगा और Apply हो जाएगा। अब कैंडिडेट का ये भी डाउट है क्या एक ही फॉर्म में Apply होगा या अलग-अलग से, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आ-, आपको जैसे वहाँ से पूछा जाएगा कि आप किस पोस्ट पे Apply कर रहे हैं। सपोज़ आपने मान लीजिए टीजीटी करा, फिर टीजीटी में आपने बताया मेरे को सोशल साइंस में Apply करना है, साइंस और मैथ्स, इन तीनों में Apply करना है, ठीक है, आपने अपनी कैटेगरी बता दी, वहाँ से वो हो गया। फिर उसके बाद वो तीनों, वो जो सारी फीस हुई आपकी वो आप सबमिट कर देंगे, ऐसे होगा। और इस तरीके से आप pgt और इन सब पे एक ही फॉर्म में भर सकेंगे। हो सकता है ऐसा नहीं होगा तो आप अलग-अलग से भी भर देना, कोई वो नहीं रहेगा। फॉर्म बस ये होगा, प्रोसेस काफ़ी लंबा हो जाएगा, फीस तो उतनी ही जाएगी चाहे आप अलग से फॉर्म भरें या सेम एक ही फॉर्म में करें, जो भी ये अवेलेबल रहेगा आपका। तो ये काफ़ी बड़ा अपडेट था, पूरे India के लिए था दोस्तों। इसमें कोई भी ऐसा राज्य नहीं है जो फॉर्म नहीं भर सकता, कोई भी राज्य ऐसा नहीं, कोई भी ऐसी गली, कोई भी ऐसी जगह नहीं बची है जहाँ के लोग इस फॉर्म को नहीं भर सकते India में। कहीं से भी फॉर्म भरिए इसको, जॉब पे Apply करिए, ये जॉब ही है, आगे चल के मिलेगी इसी के बेस पर जॉब। काफ़ी सारे ऑप्शन खुल जाएंगे आपके इस एग्ज़ाम के बाद। तो इसको दोस्तों कमेंट में बताना कोई भी डाउट रहा हो। दूसरा, इस वीडियो को पूरे देश भर तक फैलाइए, India भर में फैलाइए, पूरे भारत, पूरे देश में फैलाइए। जो लोग India से देख रहे हैं, जो लोग कहीं और से देख रहे हैं, वो India वाले लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाएं, ये बताने के लिए कि आप सभी के लिए यहाँ पर जॉब निकल के आ चुकी है, जॉब ही है। मैं इसको जॉब इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये है तो एक्चुअल में जॉब के लिए ही ना, तो आपके लिए जो है Teacher के एग्ज़ाम की recruitment होने का जो एग्ज़ाम होता है उसके फॉर्म्स आ चुके हैं। काफ़ी कम समय है, इसको जितना हो सके शेयर करिए लोगों तक, जिससे कि सब तक ये पहुंच जाए जानकारी और वो समय से फॉर्म भर सके, क्योंकि ये एग्ज़ाम फिर आपका जब भी होगा, ये अब 2023 में तो नहीं होगा, ये आपका 2024 में जाके होगा। तो आप समझ सकते हैं कितने समय बाद आपका आता है एग्ज़ाम, तो इस वजह से आपको बता रहा हूँ। सारी चीज़ें हमने क्लियर कर दी हैं और मिलेंगे आपसे नए टॉपिक में। दोस्तों आप सभी का धन्यवाद।